जे जोहर संगवरी हो, मैं हूँ दिपक, ये हमारे डेली व्लॉगिंग का सत्रवाव वीडियो है और आज मैं बलासपूर में हूँ, एक्शली मुझे अभी आसपस में कहीं घुमने जाना था, बाइक नहीं है मेरे पास तो मैं Beyond Time के ऑफिस आया था, हरसीद भाई से मिलने के लिए, वैट अभी हरसीद भाई नहीं है और बाइक भी नहीं है मेरा एस्ट्रीम बन रहा है, बहुत दूर से वैट के मैं देख रहा था एस्ट्रीम, तो सोचा था सिफ खाने का वीडियो दिखाऊंगा, बट आपको ये कैसे बन रहा है वो भी दिखा रहा हूँ, एक्शली ये ड्राइब कोई डिलाइट्स है, बट इसमें मैं जेली भी चाह रहा था, तो भाईया को बोला कि जेली डाल दीजे, तो भाईया थोड़ा से जेली भी डाल रहा है, और बिलासपूर में मेरे साथ यहां पर कोई नहीं है, तो पार्टी मैं अकेले कर रहा हूँ, ये पार्टी है इस्ट्रागाम के 10K फॉलोवर का, तो मैं अकेले ही ख आइसक्रीम बनके राइडी हो गयजा है, तो थे, जी आइसक्रीम बनके राइडी हो गया है, उर ये क्योंकि बलासपूर में मेरे कोई दोस्त नहीं है तो पिर मैं अकेले ही आ गया हूं यह आइस्ट्रीम खाने के लिए तो खाता हूं यह मेरा फ्रेवरेट है जब भी मुझे कुछ सेलिबरेट करना रहा था या जब खुसी कपल होता है तो मैं आइस्ट्रीम कहता हूं कि स्रीकांत वर्वा महारगे के पास में ही यह लेंस काट है यहां से अंदर आपको जाना होगा यह बियॉंड टाइम का ऑफिस है तो यहां से आप गाड़ी बूग कर सकते हैं यहां से भी आप बाइक ले सकते हैं क्या प्रोसेस है बाइक बूग करने का वह पूछ लेते हैं तो यह बिलासपूर का मैप है तो आपको अगर बिलासपूर में आप कहीं भी रहते हैं तो आप बाइक बूग कर सकते हैं चाहे वो जिज्यू हो रिल्वे स्टेशन हो बस इस्टेंड हो मोक्का हो सरकंडा हो तो इस पूर एरिया में आप जहां भी है आप बाइक को बूग तो यह हैं ब्योंड टाइम के हरसित भाई जो गाड़ी प्रोवाइड करते हैं हरसित भाई मुझे गाड़ी लेना है तो मैं कैसे गाड़ी ले सकता हूं भाई सबसे पहले तो सर आपको बस इतना जानना है कि हमारा नंबर क्या है हमारा अगर एक बार कॉंटेक्ट नंबर जान गया है क्योंकि हम अभी मैनुवली काम कर रहे हैं किसी भी डिजिटल प्लेटफॉर्म में नहीं हमारी वेबसाइट जरूर है बट हमारा जो काम अभी चल रहा है वी आर वेरी इनिशियल स्टेज पे हैं हमारा स्टाटप जो है उसके अकॉर्डिंग जो है आपको सिर्फ हमारा एक कॉंटेक्ट नंबर से हमको कॉंटेक्ट करना है आपको अपना लोकेशन बताना है कि बिलासपूर सिटी के अंदर आप कहां पे हैं जिसमें कि हम 24 गंटे जी हां 24 इंटो स्यानार्स पिछले दो साल से हम 24 गंटे काम कर रहे हैं और अब तक में हमारे 4-5 जार कस्टमर बेस बन चुके हैं और हम लोगोंने अब तक में 3-4 लाग किलोमेटर प्लस की राइट करा दिया है नियर अबाउट 4 लाग किलोमेटर इस फिनेंशियल एर तक में हम लोगों पहुंची जाएंगे क्रॉस कर देंगे कॉंटेक नंबर क्या है हमारा कॉंटेक नंबर है सर 94 790 0 1860 कॉंकों से काड़िक प्रवाइट करते हैं हम सर प्रवाइट करते हैं होंडा शाइन होंडा एक्टिवा 6 GB 5 GB हीरो प्लेजर हीरो स्प्लेंडर बजाज सिटी 110 बजाज प्लेटिना बजाज पलसर 220 रोयल इंफिल्ड बुलिट 350 CC क्लासिक और क्या चार्जेस है सारी गाडियों के चार्जेस अलग अलग है जैसे कि नॉर्मल सेग्मेंट की गाडियों की बात की जाए तो 100 CC से 125 CC की गाडियों तक हमारा एक प्राइस होता है 290 रुपए 12 गंटे का विद पिक अंड रॉप फैसलेटी के साथ में 390 रुपए 24 गंटे का उसमें भी पिक अंड रॉप प्री रहेगा यानि कि पिक अंड रॉप इन रॉप इन चार्ज आपके डोर स्टेप तक गाड़ी प्रोवाइड गरेगा आपको नहीं लेके जाएगा क्योंकि हमारा काम है सेल्फ ड्राइब पे हम गाड़ियां रेंट पे देते हैं यानि कि आपके स्वयम के चलाने के लिए हां क्या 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 डॉकुमेंट लगता है दो डॉकुमेंट आधार काड ड्राइविंग लाइसेंस इसके लाभा कुछ पिनी है थांकियू सो मच भाई और मुझे अभी यह तो तक के लिए जब तक के लिए आपका यानि की तकरीबन 20-15 साल के लिए वह वैलिट रहता है तो वह तब तक के लिए तो मेरे पास वैलिट है अगर वह तो मुझे इस बार दोक्मेंट को देना नी पड़ेगा सब कुछ ऐसी हो जाएगा तो दोस्तों अगर आपको ब विलासपूर के आजपस कहीं भी घुमना हो या आपको कॉलेज जाना हो जैसे कि कई लोग आउट अप सिटी से हैं या आउट अप डिस्टिक्ट से हैं जैसे कि कुई रायपूर से आता है उसको जी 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 जाना है तो उसका चार्जी सी 200-300 रुपे से अधिक लग जात कई दोस्त मेरे जब बाहर चाते हैं मुझसे गाड़ी मंगते हैं मेरे पास गाड़ी रहता नहीं है तो मैं अब यह आउट टाइम के पास भेज देता हूं उन लोग आते हैं अपना फिल्ड अलाते हैं गाड़ी के जो चार्जेस है वह दो तीन सुर पर लगता है वो देते आपको ब्लान है मेरा सो दोसो आज की वीडियो में इतने ही आसा करता हूं आपको वीडियो अच्छा लागा होगा अगर लगे तो लाइक करें सब्सक्राइब करें हमारी यूट्यू चैनल को और बेल आइकन को भी तपालने जल्दी मिलता है नेक्स वीडियो में तब तक यह जो हाँ जीशे थीजगे जह हिंद